गणतंत्र दिवस से पहले राष्ट्रीय राजधानी Delhi सीमावर्ती राज्य Punjab और Jammu Kashmir को दहलाने की आतंकी साजिश नाकाम कर दी गई है। Delhi के गाजीपुर फूल मंडी में एक लावारिस बैग में आईईडी मिला जिसे निष्क्रिय कर दिया गया। बता दें, पाकिस्तान सीमा से सटे Punjab के अमृतसर में पाँच किलो आरडीएक्स बरामद हुआ है। आशंका जताई जा रही है कि आईएसआई और खालिस्तानी आतंकियों ने चुनाव के दौरान धमाकों के लिए यह विस्फोटक सामग्री भेजी थी। श्रीनगर के ख्वाजा बाजार में आम लोगों को निशाना बनाने के लिए बोरी में छिपाकर रखी गई प्रेशर कुकर आईईडी बरामद हुई। समय रहते इसे भी निष्क्रिय कर दिया गया। रक्षा मंत्रालय ने ट्राई सर्विस जांच समिति की रिपोर्ट की सार्वजनिक, सीडीएस रावत के helicopter हादसे की बताई वजह। खबर अनुसार सीडीएस General Bipin Rawat के helicopter crash की ट्राई सर्विस जांच ने अब आधिकारिक तौर पर साफ कर दिया है कि यह दुर्घटना न किसी तकनीकी खराबी या लापरवाही से हुई और न ही इसके पीछे कोई साजिश थी। स्थानीय स्तर पर अचानक बदले मौसम में बादलों के आ जाने से पायलट आकाशीय भटकाव के शिकार हो गए और इसी दरमियान helicopter दुर्घटनाग्रस्त हो गया। सीडीएस जनरल रावत और उनकी पत्नी मधुलिका रावत के साथ इस helicopter में सवार सभी चौदह सैन्यकर्मी और पायलटों की मौत हो गई थी। Fellowship और Scholarship के लिए छात्रों को अब नहीं पड़ेगा भटकना, सरकार तैयार कर रही single window प्लेटफॉर्म। बता दें, विज्ञान और प्रौद्योगिकी के जरिए आम लोगों के जीवन स्तर में बदलाव लाने की कोशिशों के बीच सरकार का जोर अब इसकी सुलभता की ओर भी है। इसके लिए सरकार विज्ञान व प्रौद्योगिकी मंत्रालय सहित इस क्षेत्र से जुड़े दूसरे मंत्रालयों और संगठनों की ओर से चलाई जा रही सभी Fellowship और Scholarship योजनाओं को अब एक प्लेटफॉर्म पर लाने की तैयारी कर रही है। पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले चुनाव आयोग ने इन राज्यों में रैलियों पर प्रतिबंध लगा दिया है। राजनीतिक पार्टियों को वर्चुअल रैली करने की इजाजत है। यह प्रतिबंध आगे जारी रहेगा या नहीं, इस पर शनिवार को चुनाव आयोग मंथन करेगा। दरअसल कोरोना महामारी को देखते हुआ आयोग ने इन सभी पांच राज्यों में सार्वजनिक रैली, रोड शो और बाइक रैली समेत अन्य चीजों पर प्रतिबंध लगाया था। शनिवार यानी पंद्रह जनवरी को चुनाव आयोग की होने वाली बैठक में इन प्रतिबंधों को आगे बढ़ाने या इन्हें खत्म करने पर कोई फैसला हो सकता है। सूत्रों के मुताबिक इन पांच राज्यों में कोरोना और इसके नए वेरिएंट ओमिक्रॉन की स्थिति के आधार पर ही कोई निर्णय चुनाव आयोग लेगा। Akhilesh Yadav और Swami Prasad Maurya की वर्चुअल रैली में ताक पर कोरोना के नियम, महामारी एक्ट के तहत FIR दर्ज। खबरों के मुताबिक समाजवादी पार्टी के प्रदेश मुख्यालय में शुक्रवार को Swami Prasad Maurya व धर्म सिंह सैनी के अलावा छह विधायकों के समाजवादी पार्टी में शामिल होने के दौरान कोरोना प्रोटोकॉल का जमकर उल्लंघन किया गया। Akhilesh Yadav तथा Swami Prasad Maurya के इस कार्यक्रम का जिला निर्वाचन अधिकारी ने जांच कराने के साथ ही चुनाव आयोग के निर्देश पर महामारी एक्ट के तहत FIR दर्ज कराने का निर्देश दिया है।
कांग्रेस की हस्तिनापुर से उम्मीदवार Archana Gautam Miss Bikini India रह चुकी हैं। कांग्रेस पार्टी ने गुरुवार को विधानसभा चुनाव में प्रत्याशियों की पहली सूची जारी की, जिसमें मेरठ की हस्तिनापुर सीट से फ़िल्म अभिनेत्री अर्चना गौतम को प्रत्याशी घोषित किया है। अर्चना गौतम सोशल मीडिया के लिए कोई नया नाम नहीं है। चुनावी समर में कूदने के साथ ही लोग अर्चना के हॉट वीडियो और तस्वीरें शेयर कर रहे हैं। लखनऊ में Swami Prasad Maurya की ज्वाइनिंग के दौरान समाजवादी पार्टी के दफ्तर में उमड़ी भीड़ को आदर्श आचार संहिता और कोविड प्रोटोकॉल का उल्लंघन मानते हुए केस दर्ज कर लिया गया है। शुक्रवार को पूर्व मंत्री Swami Prasad Maurya, पूर्व मंत्री धर्म सिंह सैनी, विधायक भगवती सागर, विनय शाक्य, रोशन लाल वर्मा, मुकेश वर्मा और ब्रजेश प्रजापति ने समाजवादी पार्टी ज्वाइन कर ली। इस दौरान सपा दफ्तर में भारी संख्या में कार्यकर्ताओं की भीड़ उमड़ी थी। मध्य प्रदेश के बैतूल ज़िले में नाबालिग से रेप कर उसे गर्भवती करने के आरोपी को अदालत ने 20 साल की सजा सुनाई है। लोक अभियोजन अधिकारी एडीपीओ अमित कुमार राय ने आज इस बारे में जानकारी दी। अमित कुमार राय ने बताया कि घटना 22 सितंबर 2019 की है। बैतूल बाज़ार के एक क्षेत्र निवासी योगेंद्र गाडगे 25 ने 13 वर्षीय नाबालिग छात्रा को किसी काम से अपने घर बुलाया। इसके बाद उसके साथ रेप की घटना को अंजाम दिया। बाद में किसी अन्य को इसकी जानकारी देने पर जान से मारने की धमकी दी थी।